Everyone, welcome back to my channel. हम बात करने जा रहे हैं कि हमें कौन सी bleach यूज़ करनी चाहिए और कौन सी bleach हमारे लिए फ़ायदेमंद रहती है। बात करने जा रहे हैं हम घर पर खुद से bleach कैसे करें और हमें कौन सी bleach यूज़ करनी चाहिए जो कि हमारे फेस के लिए बेस्ट हो। तो ये आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी इस वीडियो के अंदर, और ये वीडियो आप पूरी देखें, आपको स्टेप बाय स्टेप जो आपके डाउट्स हैं मैं अच्छे से क्लियर करूंगी। तो पहले हम प्रोडक्ट के बारे में बात कर लेते हैं। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ oxylife natural radiance five cream bleach, जो कि आपको रुपीज़ एटी फाइव में ईज़िली मिल जाएगी और इसके ऊपर आपको वन ईयर की शेल्फ लाइफ मिल जाएगी और इसका जो नेट वेट है वो है ट्वेंटी सेवन ग्राम। इसके ऊपर आपको सारी जो गाइडलाइंस मेंशन करके दी हुई है, ये आपके डार्क स्पॉट्स को कवर करेगा, आपकी अनइवन स्किन टोन को इवन करेगा, डल स्किन को और डल स्किन को ये रिमूव करेगा, डेड स्किन सेल को रिमूव करेगा, आपके फेस के ऊपर जितने भी सनटैन हैं उसको दूर करेगा। सबसे अच्छी बात ये है कि इसमें नो एडिड अमोनिया है। जो अमोनिया होता है वो हमारी स्किन के लिए बहुत हार्मफुल होता है, तो सबसे अच्छी बात है इसमें जो अमोनिया एडिड नहीं किया गया है। अपने डाउट्स को क्लियर करते हैं। काफ़ी लोगों के अंदर काफ़ी डाउट्स होते हैं कि हमें कितना एक्टिवेटर डालना चाहिए, हमें कितने दिनों के बाद bleach cream यूज़ करनी चाहिए। तो पहले हम सारे डाउट्स को क्लियर करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि फेशियल हेयर को कैसे bleach करना चाहिए। काफ़ी क्वेश्चन आते हैं कि हमें bleach को कितने दिनों के बाद रिपीट करना चाहिए, दोबारा कब कितने महीने दिनों के बाद हमें लगाना चाहिए। और थर्ड क्वेश्चन ये भी बहुत आता है कि जब हम bleach करते हैं तो उसके इमीडिएटली हम फेशियल कर सकते हैं। तो इन सब के जो आंसर्स है मैं आपको इस वीडियो में ज़रूर दूंगी। जब भी आप bleachcream को अपने फेस पर अप्लाई करते हैं तो फर्स्टली हमेशा याद रखें कि आपको अपने फेस को अच्छे से क्लीन अप करना है, then bleachcream को अपने फेस पर अप्लाई करना है।
अब मैं आपको दिखाती हूँ कि आपको इस bleachcream को कैसे अपने फेस पर अप्लाई करना है। जब भी आप bleachcream को अपने फेस पर लगाते हैं तो आपकी जो डायरेक्शन है वो नीचे की तरफ होनी चाहिए, जैसे कि आप वीडियो में भी देख रहे हो। और हमेशा एक बात याद रखें, अगर आपके फेस के ऊपर कोई एक्टिव पिंपल है तो वहाँ पर आप bleach को बिल्कुल भी ना लगाएं। और आपके फेस पर या फिर नेक पर कोई बर्न का मार्क है वहाँ पर भी आप bleachcream को ना यूज़ करें। और bleachcream आप केवल अपने फेस पर या नेक पर ही नहीं, आप अपनी आर्म्स पर भी लगा सकते हैं, अपनी लेग्स पर लगा सकते हैं। जहाँ पर भी आपको सन टैन की प्रॉब्लम है और जहाँ पर आपके हेयर ज़्यादा है वहाँ पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और जब भी आप फेस पर bleach लगा रही हैं तो साथ के साथ अपने नेक को भी कवर करें, नहीं तो फिर फेस और जो आपकी नेक है वो अनइवन नज़र आएगी। तो आपने इस तरह ब्रश की हेल्प से अपने पूरे फेस पर bleach को लगा लेना है।
और अगर आप कोई नई bleachcream ट्राई कर रहे हो या फिर आप ब्लीच फर्स्ट टाइम लगा रहे हो तो उसका एक छोटा सा पैच आप अपने नेक के पास अप्लाई कर सकते हैं या आप अपने हैंड के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। अगर वहाँ पर आपको ईचिंग या इरिटेशन नहीं होती है उसके बाद ही आप अपने फेस पर bleachcream को यूज़ करें। और कभी भी आपको जब bleachcream यूज़ कर लेते हैं उसके बाद ईचिंग या रेडनेस हो जाती है तो तुरंत आप आइस लेकर उससे अच्छे से मसाज करें तो आपको जो है रेडनेस जो है आपकी कम हो जाएगी। ब्लीच करने के बाद आप एलोवेरा जेल अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हैं। और ब्लीच लगाने के बाद आपको कम से कम पाँच घंटे तक अपने फेस पर कुछ भी अप्लाई नहीं करना है। इवन आपको अपने फेस के ऊपर सोप को भी अप्लाई नहीं करना है। अब हम आपके डाउट्स को क्लियर कर देते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन था कि हमें ब्लीच कितने दिनों के बाद करनी चाहिए। आप कोशिश करें जो ब्लीच है आप कम से कम तीन महीने का गैप ज़रूर रखें ब्लीच करते समय, क्योंकि जो एक्टिवेटर होता है वो आपकी स्किन के लिए ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। तो आप कोशिश करें कम से कम तीन महीने का गैप ज़रूर रखें ब्लीच के बीच में। सेकंड क्वेश्चन ये था कि जो bleachcream है और एक्टिवेटर है उसका रेशो क्या होना चाहिए। तो आप हमेशा टू रेशो वन रखें। अगर आप टू स्पून आप bleachcream यूज़ कर रहे हैं तो वन स्पून आप एक्टिवेटर को यूज़ करें। और थर्ड जो क्वेश्चन है वो था कि जब हम bleachcream अपने फेस पर अप्लाई करते हैं तो हम इमीडिएटली फेस के ऊपर कुछ लगा सकते हैं। तो आप अपने फेस पर एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं और हाँ, आप फेशियल भी करा सकते हैं। और एक क्वेश्चन ये भी बहुत रहता है कि हम सिक्सटीन ईयर के हैं, हम एटीन ईयर के हैं, हम ट्वेंटी ईयर के हैं, तो क्या हम ब्लीच को यूज़ कर सकते हैं? तो फ्रैंकली मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि आप कोशिश करें आप ट्वेंटी ईयर के बाद ही bleachcream लगाना स्टार्ट करें अगर आपको ज़्यादा नीड है तो, क्योंकि जितना आप अपने फेस को केमिकल चीज़ों से बचा सकते हैं उतना ही आपके लिए बेनिफिट रहेगा। अगर मैं पर्सनली अपनी बात करूं तो मैंने भी ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव के बाद ही bleachcream अप्लाई करनी स्टार्ट करी। तो आप भी कोशिश करें कि आप छोटी उम्र में सिक्सटीन एटीन में एज में bleachcream ना यूज़ करें। और मैंने ना पर्सनली काफ़ी देखा है, लोगों को ब्लीच करवाते हुए देखा है, बट कई लोगों को ये पता ही नहीं है कि ब्लीच आपके फेस पर वर्क क्या करती है। उन्हें इतना पता है सैलून में जाना है, हमें ब्लीच करवानी है, बट ब्लीच जो है आपके फेस पर क्या इफेक्ट लेके आती है लोगों को पता ही नहीं होता है। तो मैं आपको बता दूं, ब्लीच कराने का फ़ायदा ये होता है कि जो आपके फेस के ऊपर छोटे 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 हेयर होते हैं वो ब्लैक कलर के जब नज़र आते हैं तो जो फेस जो आपका है वो अनइवन नज़र आता है। जब आप ब्लीच कर लेते हो तो आपका जो फेस पे के ऊपर जो छोटे-छोटे ये ब्लैक कलर के हेयर होते हैं ये गोल्डन टोन में चले जाते हैं, जिससे जो आपका
जो रंग है फेस का वो और ग्लो करने लग जाता है और काफ़ी ज़्यादा फेयर लगता है। तो जो छोटे छोटे हेयर आपके फेस के ऊपर होते हैं वो गोल्डन कलर के हो जाते हैं, तो उसे ब्लीच करना कहते हैं। मैंने काफ़ी लोगों को देखा है कि लोगों को ये पता है कि मुझे ब्लीच करानी है, बट ब्लीच का क्या काम है उन्हें नहीं पता होता है। तो I hope कि आपको समझ आ गया होगा कि ब्लीच क्या वर्क करती है। और कई बार क्या होता है ना कि कोई ऑफिस गोइंग है, कोई कॉलेज गोइंग गर्ल है, और स्पेशली हाउस वाइफ जो होती है उनके पास इतना टाइम ही नहीं होता है कि पार्टी है या कोई शादी आ गई है, आपके पास सलोन में आपके पास जाने का इतना टाइम ही नहीं होता है। तो आप घर पर बैठकर आप अच्छे से ब्लीच कर सकते हैं। मैंने आपको रेशो भी बता दी है आपको कैसे अप्लाई करना है और आपको वार्निंग्स भी समझा दी है। और आप जब खुद अपनी क्रीम यूज़ करते हैं तो आपको 85 या 90 रुपीज़ में ईजिली मिल जाती है। अगर आप किसी सैलून में जाते हो, अगर फेस ही अपना करवाते हो तो उसी के आपसे टू फिफ्टी रुपीज़ ले लिए जाते हैं। इससे आपके पैसे भी बचेंगे और आपका जो है टाइम है वो भी बचेगा। कई ऐसे लोग होते हैं जो अपर लिप्स कराना पसंद नहीं करते हैं क्योंकि कईयों को बहुत ज़्यादा पेन होती है और कईयों के जो हेयर साइड्स में काफ़ी ज़्यादा होते हैं। और क्या होता है ना, आजकल बड़ा ट्रेंड है कि आप रेज़र से अपने जो है हेयर को रिमूव कर देते हैं, जो आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अपने फेस के ऊपर आपको कोई भी रेज़र यूज़ ना करें। इससे बेस्ट है कि आप ब्लीच करें। आप तीन महीने तक आपके जो ब्लीच है आपके फेस पर आराम से रहती है, तो आप अपने घर पर ब्लीच कर सकते हैं। लिप्स हैं और जो अनइवन जो आपकी स्किन नज़र आ रही है और जो आपके हेयर नज़र आ नज़र आने बंद हो जाएंगे। और एक क्वेश्चन होता है कि हमें ब्लीच को कितनी देर तक अपने फेस पर रखना है। अगर आपका जो रंग है गेहुआ है तो आप 15 मिनट्स तक अपने फेस पर रखें। अगर आपका जो रंग है फेयर टोन में है तो आप उसको 20 मिनट्स तक भी अपने फेस पर रख सकते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि जब भी आप ब्लीच करें तो आप शाम के टाइम ही ब्लीच करें, क्योंकि ब्लीच करने के बाद फाइव टू सिक्स आवर आप सन एक्सपोजर ना करें, सन के कांटेक्ट में ना जाएं और जितना हो सके आप अपने फेस को पॉल्यूशन से, इन चीज़ों से बचाएं। तो जब भी आप ब्लीच करें तो प्रेफर करें आप शाम के टाइम ही, इवनिंग टाइमिंग में ही ब्लीच करें। सो होपफुली मैंने आपके सारे जो डाउट्स हैं वो आपको क्लियर कर दिए हैं और आपको जो क्रीम को कैसे अप्लाई करना है, क्या रेशो रखना है, मैंने सारे जो आपके क्वेश्चंस थे इस वीडियो में मैंने क्लियर कर दिए हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, उससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है। और अगर आपको ये चैनल भी अच्छा लग रहा हो तो इसको सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care.